इधर छत्तीसगढ़ bjp घोषणा पत्र समिति के समन्वयक और दुर्ग सांसद विजय बघेल इन दिनों बिलासपुर संभाग के दौरे पर हैं, लगातार लोगों से मिल रहे हैं, बातचीत कर रहे हैं। भिलाई पहुंचने पर News18 से News18 ने विजय बघेल से एक्सक्लूसिव बातचीत की। इसमें उन्होंने ईडी से सीडी तक के मामलों पर बातचीत की।
bjp घोषणा पत्र समिति के संयोजक और दुर्ग के सांसद विजय बघेल लगातार दौरा कर रहे हैं और अपना घोषणा पत्र तैयार करवा रहे हैं। अभी दौरा करके वे वापस लौटे हैं, उनसे बातचीत करेंगे। दोहरी जिम्मेदारी हो गई आपकी, तो घोषणा पत्र समिति के समन्वयक भी हैं और दूसरा अभी पाटन से प्रत्याशी भी बनाए गए हैं, कि कैसे मुद्दे होंगे इसमें?
वो तो मेरे लिए सौभाग्य की बात है। मैं तो पहले मेरे राष्ट्रीय नेताओं को, हमारे प्रदेश के नेताओं को बहुत बहुत धन्यवाद दूंगा और पाटन की जनता का प्रेम, स्नेह और वहाँ के कार्यकर्ताओं की ईमानदारी से कर्मठता, उनके काम करने के तरीके दमदारी से, और उसी के फलस्वरूप मुझे इनके आशीर्वाद के बदौलत पार्टी ने प्रत्याशी के रूप में वहाँ दिया है। और जब वहाँ मैं अपनी बात रखा, निवेदन किया कि मुझे और जिम्मेदारी मिली है, तो हमारे कार्यकर्ता भाई बहन सर बोले भैया आप वो जिम्मेदारी निभाइए, हम यहाँ पर निश्चित रूप से वहाँ की जनता ने भी, हमारे कार्यकर्ताओं ने भी ये कही कि आप अपनी जिम्मेदारी निभाइए, हम इसको निपटा देंगे, bhupesh baghel को हम संभाल लेंगे।
देखिए, bjp अक्सर धर्मांतरण का मुद्दा उठाते रही है और अब तो बनारस और अयोध्या के भी संतों ने इसमें चिंता जाहिर की है।
निश्चित रूप से है। देखिए क्या है ये
धर्मांतरण का मुद्दे की बात, बात हो रही है तो लगातार जिस तरह से आप लोग उठाए हैं।
ये देखिए, ये आप लोग अगर आंकड़ा लगाएं कि हर विधानसभा में कितनी संख्या मतदाताओं की बढ़ी है, अकल्पनीय। जो बाहर से लोग आ रहे हैं उनको शरण दे रहे हैं और ऐसे एक विशेष जाति को शरण दे रहे हैं जो आगे चल के एक अभिशाप बनेगा छत्तीसगढ़ के लिए। बहुत भयंकर स्थिति आएगी। भोला भाला छत्तीसगढ़, सरल सीधे लोग यहाँ रहने वाले, छत्तीसगढ़िया सबसे बढ़िया के भाव को जो, अ, अपने मन में संजोए हुए हमेशा छत्तीसगढ़ के हित की बात करते हैं, आज ये स्थिति है। भारतीय जनता पार्टी कहती है हर धर्म का सम्मान करें, लेकिन हम किसी धर्म के आक्षेप ना करें, उनकी भावनाओं को सम्मान करें, उनको सहयोग करें, प्रेम करें। लेकिन दूसरे तरफ कांग्रेस धर्मांतरण को हमेशा बढ़ावा दी है और ये इतिहास गवाह है और ये छत्तीसगढ़ में भी होने लगा है। ये बहुत दुख की बात है। धर्मांतरण जहाँ हो रहा है उसको रोकने के लिए हमारे साथी लोग जाते हैं, कुछ विश्व हिंदू परिषद के, कुछ बजरंग दल के लोग जाते हैं, कुछ अन्य लोग जो इससे अभिशप्त हैं वो लोग जाते हैं।
तो पुलिस कार्रवाई जो धर्मांतरण करने वाले हैं उसके ऊपर ना करके जो रोकने जा रहे हैं उसके ऊपर करती है।
देखिए, सीएम साहब का एक बयान आया था जिसमें उन्होंने ये कहा था कि ये जो विधानसभा का चुनाव होगा वो bjp के साथ नहीं, ईटी और आईटी और ईडी के साथ में होगा।
<laughs> अब भ्रष्टाचार में डूबे लोग क्या बोलेंगे, कहीं भी तो उनकी बौखलाहट दिखेगी ना। अरे ईडी अपना काम कर रहा है भाई, जहाँ पे इस तरह के भ्रष्टाचार होते हैं ईडी अपना काम करती है, संज्ञान में आता है, करती है, उनका तो काम ही वही है ना, इसीलिए ईडी का गठन हुआ है। और ये जब सीडी कर रहे थे, ये बनावटी सीडी कर रहे थे ये, तब इनको किसी के ऊपर पीड़ा और दर्द नहीं हो रही थी। इतने सीडी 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 कर रहे थे, एक पूरा अध्याय निकल गया सीडी, और वो कोर्ट में अभी लंबित है, जवाब देना देने में मुश्किल हो रहा है इनको। तो आज ईडी के ऊपर ये लोग हस्तक्षेप लगा रहे हैं, इस, इस, आरोप लगा रहे हैं।
ठीक है, तो देखिए, कुल मिलाकर विजय बघेल जी ये बता रहे थे कि किस तरह से आने वाले समय में चुनाव लड़ा जाएगा, किस क्या मुद्दे होंगे, लोगों से किस तरह से फीडबैक लिया जा रहा है। तो कुल मिलाकर यह है कि bjp पूरी तरह से चुनावी मैदान में उतर चुकी है और पूरी तैयारी में जुटी हुई है। तो आने वाले समय में ये स्पष्ट हो पाएगा कि आखिरकार क्या इस प्रदेश में bjp विजयी होती है या फिर कांग्रेस अपनी सरकार बचाने में कामयाब रहती है। News18 chhattisgarh के लिए दुर्ग से मिथिलेश ठाकुर।
और इसी के साथ इस बुलेटिन में इतना ही। खबरें जारी रहेंगी।